हमारी सारी वीडियो हाई क्वालिटी में देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए एनिमेल कॉलोनी चैनल को और साथ में बेल बटन को दबाना ना भूले यह विल्कुल फ्री अप कोस्ट है नमस्का दोस्तों मैं आज आपको स्वागत करता हूँ एनिमेल कॉलोनी के एक निय देटेल में बताऊंगा यह पॉमरीनिया डॉक बहुत ही क्यूट सा छोटा सा लावेवेल डॉक बीड्स होता है यह बहुत ही पॉपुलर हुआ करता है इस जमाने बेवी लेकिन इससे भी पॉपुलर हुआ करता था जब रानी विक्टोरिया निये इस डॉक गो अड़क कि में से ज़्यादा ओमेन बहुत ही पसंद करते हैं तो चलिए जाल लेते हैं इनके बारे में डीटेल में पॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉ जब Queen Victoria ने ब्रीट को adopt किया और इस ब्रीट को छोटे ब्रीट के साथ breeding कराया तब से इस ब्रीट का साइज इतना छोटा हो गिया और ये ब्रीट धिरे धिरे Indian weather condition को भी adopt कर लिया है और इंडिया में बहुत अच्छतरे से रहते भी है next इसका dog type पे आते हैं ये utility dog group के breed में आते हैं इस group में और भी बहुत सारे dog आते हैं जैसे की जर्वान स्पीच, फिनी स्पीच, पीच डॉग, सैमोएड, एलफाउन ये सब डॉग आते हैं next आते हैं इसके identification पे अगर आपको ये pure breed pomeranian लेना है तो आप कैसे पहचन होगे इस breed को इस breed की पहचनने का चार पांस तरीका है इस पॉमरेनियन ब्रीट को पहचनने का पहला तरीका है इसका यार इसका यार हमेसा खरा रहता है इसका यार कभी भी मुड़े होए जुके हो और इसकी code में बहुत साले बाल होता है यह इसका पहचनने का दूसरा तरीका है इसका cuidadoि यह बहुत सारेIDE कफ़ामर में पाय जाते है जैजी ब्रॉं ब्लैक वायट ब्रिंडल मतलब भौत सारे यह पिक्चर में जो जो कलर आप देख रहा है यह सब कलर में यह आते है इसको पहचने का चोंतह तरिखा है इसका मजल इसका मजल पॉइंटेड होता है लेकन अंदर के तरफ दबा वहा होता हैbirds इसको पहचने का फिप तरफ सरे मेहां राउंड होता है round होता है, इसका eye type fist और थोड़ा बड़ा आता है, इसको पहचाने का आख़िए और last तरीका है इसका tail, इसका tail टायफ होता है, इसका tail हमेशा पिछी की तरप round save में आते हैं और इसके tail में बहुत सारे बाल होते हैं, यह आपको दूर से एक flower की तरह लगेगा तो दोस्तों ये था कुछ तरीका एक अच्छी Pomeranian Bid को पहचानने का अगर आप ये फॉलो करोगे तो आप एक अच्छी Pomeranian Bid को पहचान जाओगे हाँ यहाँ पर मैं एक बात और भी बोलना चाता हो कि बहुत सारे लोग Pomeranian को और Indian Speech Dog को एक माल नेते ये दोनों टाइप Bid एक नहीं है अगर आप ये वीडियो पुड़ा देखोगे और Indian Speech Dog का भी वीडियो पुड़ा देखोगे तो आपका सारे डाउट क्लियार हो जाएंगे Pomeranian के अवरेज प्राइस होता है 3000 से लेकर 8000 के बीच में नेक्स्ट आते इसके फूड़ चार्ड में इसका फूड़ चार्ड बहुत ही सिंपिल एंड इजी है हाँ लेकिन यहाँ पर मैं एक बात बोलना चाहता हूँ मैं कोई डाइटीसिया नहीं हूँ मैं जो आपको फूड़ चार्ड और फूड़ गाइड दूँगा वो मेरे नॉलेज एक्सपियेंस और रिसर्च के बेस पर मैं आपको दे रहा हूँ और यह जो चार्ड में आपको दे रहा हूँ यह 90% केसे में आपको सेम रहेगा लेकिन 10% केसे में यह चार्ड ना भी लग दिया क्योंकि हर एक डॉड़ का जिनेटेकली कुछ ना कुछ प्रब्ले प्लेशर भी दे सकते हैं मार्केट में बहुत सारे मिल्ग प्लेशर है जैसे की आर्सी बेवी मिल्ट पावडर लैक्टॉल सामल एक इसे फॉट टू फाइब टाइम्स 20 ए 30 मेल कर दे सकते हैं लेकिन यहां पर मैं एक बात बोलना चाहता हूँ इस एज में आप काव मिल्क बाफिलो मिल्क मत दीजिए काव मिल्क या बाफिलो मिल्क से इसका फॉड ऐलर्जी और लूज मोशन हो सकते हैं निक्स्ट जब आपका पप्पी का एज 20 से 3 मांथ के बीच में होगा तब आप यूज कर सकते हैं पप्पी स्टाटर फूड को 3-4 ताइम्स देना एस पर पै अगर आपके पप्पी का एज 3 मांथ के उपर हो जाएंगे तो आप पप्पी फूड दे सकते हैं दिन में चार बार ऐस पर पैकिंग इंस्ट्रेक्शन अगर आप चाहे तो होममेड फूड भी दे सकते हैं जैसे कि खिच्डी रोटी बॉयल राइस यह सब आप दे सकते हैं हाँ यहाँ पर एक बात आपको धान में राखना चाहिए कि यह एक्टिव डॉग भीट्स है इसलिए इसको थोड़ा बहुत चिकेन देना और अगर आप चाहे तो इसमें बॉयल वेजटेबिल दे सकते हैं जैसे कि गाजर, टामेटर, पंकिन, ग्रीन वेजटेबिल में जो इस फूड हैविड में चिकेन रखना मत भूलना तो रहाँ चिकेन इसको चलता है नेक्स्ट आथे है पॉमरिनियन के लाइफ स्पैम पे इसका जो लाइफ स्पैम होता है यह कडिब 12 या 13 साल से 14 या 15 साल तक होता है नेक्स्ट आथे है इसके वैक्सिनेशन पे पपी का वैक्सिनेशन बहुती बहुती इंपोर्टेंट है अगर आप एक पपी खड़ी दे है तो उसका वैक्सिनेशन आपको ज़रूर कराना होगा अब जहां से पपी खड़ी देंगे वहां से पपी का डेट अप बर्थ ज़ ले तो उसको 28 days के बाद एक DHP वाला vaccination जरूर देना 6 weeks यानि 42 days के बाद आप DHPPI वाला vaccination जरूर देना इस days से एक दो दिन आगे पीछे हो सकती है लेकिन जादा नहीं करना इस दिन से अगला 20 days के बाद दुजरा वाला vaccination आपको देना पड़ेगा ये वाला vaccination पहले वाला vaccination का booster होता है अगर मालनी आ जाए आप 45 days में पहले वाला vaccination दिया है तो next आपको 65 days में दुजरा वाला vaccination देना पड़ेगा ठीक उसी तरह आपको फिर 20 days के बाद आपको आपको एंटी रेविज बाला तीजरे वाला vaccination आपको जुरूर देना होगा उससे वी 20 days के बाद फिर दी एच पीपी बाला vaccination आपको देना पड़ेगा तो वाला का booster version आपको देना पड़ेगा इससे 20 डेज के बाद आपको फिर से anti-ravice वाला का booster version आपको देना पड़ेगा यानि आपको 150 डेज के अंदर 6 vaccination को देना पड़ेगा इसका एक जिस्ट किया जाए तो ऐसे होगा फर्स्ट 45 डेज में आपको DHBP वाला vaccination नेक्स्ट आपको 65 डेज में DHBP वाला का booster version नेक्स्ट आपको 85 डेज में anti-ravice वाला vaccination देना पड़ेगा next 105 दिन में आपको देना पड़ेगा DHPP वाला का vaccination फिर 125 डेज में आपको देना पड़ेगा DHPP वाला का booster version next आपको 145 डेज में देना पड़ेगा anti-ravice वाला vaccination ये 6 vaccination आपको 155 डेज के अंदर देना पड़ेगा इससे आपका डॉग एक साल तक सुरक्सित रहेंगे आगले साल से आपको स्रिफ दो टिका लगाना होगा एक anti-ravice वाला और एक DHPP वाला का booster version ये आपको लगाना पड़ेगा last anti-ravice का date से एक साल बाद DHPP वाला का भी same procedure उसका last date से एक साल बाद यहाँ पर मैं एक important चीज बता देता हूँ कि DHPP वाला injection कभी normal temperature में मत रखिए इसको हमेशा ice bag में या fridge में रखिए क्योंकि इसका temperature अगर 8 degree से ज्यादा हो जाए तो यह कुछ काम नहीं करेगा यह dead हो जाएगा next आथे इसके price पर इसका price start होता है 300 रुपीज से और आप उपर जब जाओगे यह depend करता है company के उपर दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको animal world के साथ जुरू है कोई भी जानकरी चाहिए तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए अगर यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए और दोस्तों के स साथ सियार करना ना भूले तो दोस्तों आज हम चलते हैं फिर भी लेंगी एक नया वीडियो में एक नया टविकेसर